दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको भगवान के कुछ एसे अध्भुच मत कर दिखाएंगी जिसे देखकर आपको भी लगेगा भगवान सच में होते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जली से कर ले और बेल आकन कौन करना ना भूले तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो ये वीडियो तीन साल पहले रेकोड किया गया था और इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे स्री भगवान कृष्णा जी के मूर्ती दूद पी रही है और इस वीडियो को देखकर कई लोग हैरन हो चुके थे लेकिन ये वीडियो हंडड़नी स्रीयल हे और आप भी देखिए ये जीरियो ये भगवान जी जै बगवान जी जय कर दो देख कर नहीं है भीवीडियो अधार मोश्धिकली आधाय झालता है तो एसे वीडियो को देखने के बाद आका क्या लगता है क्या भगवाण सरी कृष्णा जी इसमूर्ती के अंदर सचमुच में है यह कमेंट करके चरूर बदाए और अगर आधा भगवाण स्री कृष्ण जी की सच्चे भक्त है तो कमेंट सेक्षिन में जई स्री कृष्ण लिखना मत भूलेगा दोस्तों ये वीडियो राम नममी के दिन रेकूट क्या गया था और इस वीडियो में आप साफ दिख सकते हैं कि कैसे स्री राम जी कि मूर्ती के हातों से पानी आ रहा है और वहां के कई लोग ये देखकर हैरन हो चके थे और कई लोग ये मानते हैं कि ये पानी में अमरूत है और ये रहा उस वीडियो के एक छोट सी क्लिव और इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या लगता है या आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए और अगर आप स्री राम जी की सचे भग थे तो कमेंट सेक्शन में जै स्री राम लिखना मत भूलेगा दोस्तो आपने हमारे चैनल पे भगवान सिव जी के कई चमतकार देखे होंगे लेकिन ये चमतकार बहुत ही अनोगा है आपने मंदिर में कभी न कभी भगवान सिव जी के उपर ये कलस देखाई होगा लेकिन क्या आपने इस कलस की चमतकार को देखा है अगर नहीं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि मंदिर के अंदर लटका हुआ कलश अचाना के गुमने लगता है लेकिन उस कलश के आसपास कोई भी मौजुद नहीं होता है और फिर भी ये कलश गुमते रहता है और आप भी देखिए वीडियो दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद आप क्या लगता है या आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए और अगर आप भगवान सिवजी की सचे भक्त है तो कमेंट सेक्षिन में हर हर महादेव लिखना मत भुलेगा आप देख सकते हैं कि भीड से बड़ी सड़क पर लोग आते जाते हैं लेकिन उसी भीड के बीच सी भगवान के मूर्ती के पास से अचानक तरिसुल उड़ने लगता है इसी उड़ता देख लोग हेरान हो जाते हैं लेकिन इस वीडियो को रेकोर्ड किया है एक सीसी टीवी कैमरा ने दोस्तों आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा यह हमें कमेंट करके जरूर बताईए और हाँ भगवान को जानने के लिए सबूतों की नहीं सची आस्ता और दिल चाहिए और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर ले फिर मिलते हैं अगले और नई वीडियो में थैंक्स और वाचिंग